Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So start करते हैं Nifty and Bank Nifty analysis Monday के सेशन के लिए and will discuss the stocks as well. So आप निफ्टी मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो, यहाँ पर इसने lower high lower low clean and clear formation जरूर बनाया था, ठीक है। ये लोअर हाई है और ये लोअर लो है, आपको मेरा स्क्रीन दिख रहा होगा। Lower high lower low formation clean and clear बनाया था, लेकिन अब अगर आप देखो एक शार्प रिकवरी हमें देखने को मिली है और अगर ये हाई क्रॉस कर लेता है, हायर चांसेस है वापस ये अप ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है और वापस higher low and higher high का फॉर्मेशन बनाना स्टार्ट कर सकता है। सो 11,600 यहाँ से बहुत क्रूशियल लेवल होगा। अगर 11,600 क्रॉस कर लेता है तो 11,800, 11,900 का भी पॉसिबिलिटी आने का बढ़ जाता है। 11,600 के ऊपर क्लोजिंग देता है या 11,600 के ऊपर सस्टेन करता है तो 11,850 टू 11,900 के टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज अभी थोड़ा सा व्यू बुलिश है, बाय ऑन डिप्स आपको करना चाहिए, लेकिन अगर कोई गैप अप ओपनिंग होता है 11,600 के आसपास तो आपको प्राइस एक्शन देख के ट्रेड करना पड़ेगा। बैंक निफ्टी अगर आप देखो तो बैंक निफ्टी का चार्ट स्ट्रक्चर काफी स्ट्रॉन्ग लग रहा है एज कंपेयर टू निफ्टी, और बैंक निफ्टी ने एक बड़ा ग्रीन मारूबोजू कैंडल बनाया है। अगर ये हाई क्रॉस करता है 22,500 तो 23,000 23,500 तक के लेवल्स भी पॉसिबल है। सो यहाँ से 500 से 1000 पॉइंट का रैली हमें और देखने को मिल सकता है बैंक निफ्टी में। अगर 22,500 क्रॉस कर लेता है तो यहाँ से 500-1000 पॉइंट का रैली हमें और देखने को मिल सकता है। सो मंडे को आपको बैंक निफ्टी में थोड़ा प्राइस एक्शन देख के ट्रेड करना पड़ेगा। मैंने आपको लास्ट वीडियो में L&T bye दिया था 905 के ऊपर, ये खुला 906.70 के आसपास, उसके बाद तुरंत प्राइसेस हो गया था 912 के आसपास। अगर आपने स्किप कर दिया trade as per our rule के 912 का टारगेट था, उसी के आसपास प्राइस ओपन हुआ है, तो आपने ये ट्रेड नहीं लिया होगा। और अगर लेट से आपने फास्ट ट्रेड किया हो तो 906 पे बाय करके 912 में आपने सेल भी किया होगा। So let me know in the comment box आपने L&T में क्या किया है, क्योंकि मैंने इसको इग्नोर किया, मैंने इसमें ट्रेड नहीं लिया है। टाटा कंज्यूमर मैंने आपको सेल दिया था, इसमें सेल लेवल ट्रिगर नहीं हुआ है। सन फार्मा मैंने आपको सेल दिया था, सन फार्मा में सेल लेवल ट्रिगर नहीं हुआ है। सो हम लोगों ने Tata consumer and Sun Pharma में कोई ट्रेड नहीं लिया है। अब डिस्कस करते हैं मंडे के सेशन के लिए आपको कौन से स्टॉक्स पे ज्यादा ध्यान देना है। सबसे पहला स्टॉक होगा ग्रासिम। ग्रासिम का स्ट्रक्चर मुझे काफी स्ट्रॉन्ग लग रहा है, क्योंकि अगर आप देखो एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है और एक अच्छा खासा कैंडल इसने बनाया है, और अगर आप देखो तो एक बड़ा ये ट्रायंगल बनता है, यहाँ से काफी अच्छा पैटर्न बनता है। अगर आप देखो तो यहाँ से कंसोलिडेट हुआ है, अप ट्रेंड कंसोलिडेशन हमें देखने को मिला है, और मुझे लगता है यहाँ से एक ब्रेकआउट कैंडल हमें देखने को मिला है। आप देख सकते हो, मैं आपको जूम करके भी दिखाता हूँ। Clean and clear breakout candle हमें देखने को मिला है। सो अब मुझे लगता है यहाँ से 800 तक के टारगेट्स इसमें पॉसिबल है। सो यहाँ से 40-50 रुपए का आपको हमें और देखने को मिल सकता है ग्रासिम में। सो एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना है मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा। एंड सेकंड स्टॉक होगा एस्कॉट। एस्कॉट का स्ट्रक्चर मुझे काफी वीक लग रहा है।
वो इसलिए लग रहा है क्योंकि अगर आप देखो इसने टॉप पे ऑलमोस्ट इवनिंग स्टार जैसा पैटर्न बनाया है, स्ट्रक्चर काफी नेगेटिव है, तो यहाँ से हमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा। एंड लास्ट स्टॉक होगा टीवीएस मोटर। टीवीएस मोटर का भी स्ट्रक्चर मुझे काफी वीक लग रहा है क्योंकि अगर आप देखो इसने टॉप पे एकदम शूटिंग स्टार पैटर्न बनाया है और ऊपर के लेवल पे सस्टेन नहीं कर पा रहा है। 500 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है स्टॉक के लिए और बार बार ये 490 495 टच करके वापस नीचे आ रहा है। 480 के आसपास क्लोजिंग दिया है लेकिन स्ट्रक्चर मुझे नेगेटिव लग रहा है। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा, लेकिन टीवीएस मोटर भी हम लोग इंट्राडे के लिए सेल कर सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks a lot for watching the video. See you in the next video.